मजबूरी ये होती है कि जहाँ।
अमित, आऊँगी आपके पास, लेकिन इसी बीच एक बड़ी और अहम खबर आ रही है। Delhi में Anurag Thakur खिलाड़ियों को सम्मानित कर रहे हैं, सीधा लिए चलते हैं आपको वहां। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें देखिए, खिलाड़ियों का सम्मान। इस बार अगर ओलंपिक्स की बात की जाए तो 7 मेडल भारत को मिले हैं।
श्री यशवीर गोयल, बठिंडा, पंजाब से। आपको दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया।
भव्य स्वागत उनका किया जा रहा है, इनामों की बौछार है।
लोकसभा चुनाव 2019 के लिए भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा आईटी के रूप में चुना गया।
साफ तौर पर हर अगर स्टेट से देखा जाए तो कोई ना कोई इनाम घोषित किए जा रहे हैं।
श्री यशवीर गोयल को उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है।
Anurag Thakur की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जो प्रदर्शन रहा है इस बार,
श्री यशवीर गोयल।
तो Anurag Thakur की ये तस्वीरें जहां खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, यूथ अवार्ड फंक्शन चल रहा है ये, जहां पर खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है।
लाडली फाउंडेशन ट्रस्ट नई Delhi. इस ट्रस्ट ने जरूरतमंद लड़कियों को मुफ्त बेसिक कंप्यूटर्स और अंग्रेजी भाषा का प्रशिक्षण दिया है।
और देखिए जिस तरह से स्पोर्ट्स को एक नई ऊर्जा मिली है और इसको बढ़ावा देने की जो जरूरत है, विज्ञान भवन की ये तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं, जहां पर Anurag Thakur जो है युवा खिलाड़ियों को सम्मानित कर रहे हैं और जो प्रदर्शन रहा है खिलाड़ियों का लगातार वो हमने देखा है, और किस तरह भारत गौरवान्वित महसूस कर रहा है उसको लेकर देश में स्पोर्ट्स को ज्यादा तवज्जो देने की बात बार-बार यहां पर की जा रही है।
इस ट्रस्ट ने बालिका शिक्षा, स्वास्थ्य और सशक्तिकरण के लिए अभियान भी शुरू किया है। लाडली फाउंडेशन ट्रस्ट को समुदाय के प्रति उनके सराहनीय कार्यों के लिए सम्मानित किया जाता है। लाडली फाउंडेशन ट्रस्ट।
नेशनल यूथ अवार्ड फाउंडेशन का एक कार्यक्रम चल रहा है और इस कार्यक्रम में युवा खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये तस्वीरों से जरूर उन खिलाड़ियों का मनोबल भी बढ़ता है।
और अब हम सॉल्ट अवार्ड्स कैटेगरी की तरफ बढ़ेंगे। इस दौर में सबसे पहले तकनीकी झा भागलपुर, बिहार से, जिन्होंने सप्तकृषि साइंटिफिक प्राइवेट लिमिटेड के अंतर्गत एक ऐसा स्टोरेज बनाया है जो बिना किसी केमिकल या कूलिंग के फल और सब्जियों के रखरखाव को 30 दिन तक बढ़ाता है और सौर ऊर्जा से संचालित है।
ये कार्यक्रम चल रहा है इस वक्त, सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। Anurag Thakur आप देख रहे हैं नेशनल यूथ फाउंडेशन के जो तमाम खिलाड़ी हैं उनको सम्मानित करते हुए नजर आ रहे हैं। विज्ञान भवन में ये पूरा कार्यक्रम चल रहा है और जो प्रदर्शन इस बार ओलंपिक्स में रहा है उसके बाद खास तौर पर स्पोर्ट्स को ज्यादा तवज्जो देने पर जोर दिया जा रहा है।
इनका ये स्टार्टअप आईआईटी कानपुर में इंक्यूबेटेड है। निक्की झा को उनके सराहनीय कार्यों के लिए सॉल्ट पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है।
प्रधानमंत्री मोदी ने भी इस बात का जिक्र किया था, सांसदों को भी कहा था कि अपने क्षेत्र में जो स्पोर्ट्स में डेवलपमेंट की जा सकती है उसको करें।
निक्की कुमार झा।
तो Delhi में नेशनल यूथ अवार्ड फाउंडेशन के तहत विज्ञान भवन में एक कार्यक्रम चल रहा है जहां पर युवा खिलाड़ियों को सम्मानित कर रहे हैं Anurag Thakur. तस्वीरें सीधी आपको इस वक्त दिखा रहे हैं, खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है। खेल में जिस हिसाब से लगातार हमने जो देखा है पिछले दिनों प्रदर्शन रहा है उसको देखते हुए अब खेल को एक सिर्फ क्रिकेट ही नहीं बाकी खेलों को भी उतनी तवज्जो दी जाए, इस बात पर हर बार सरकार की तरफ से ये बात सामने रखी जा रही है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है खेल मंत्री की तरफ से नेशनल यूथ अवार्ड कार्यक्रम में Anurag Thakur की ये सीधी तस्वीरें।